हेलो एबरिवान अज साम के एक नए वीडियो पर आप सभी अंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं का लाभारतियों का अंगनवाड़ी से जुड़े करमचारियों का फिर से स्वागत हैं आप सभी को मालूम है कि हमेशा से अंगनवाड़ी केंदरों के लिए किराय का जो पैसे सरकार के खर्च होता है वो एक बड़ा मुद्ता रहा है इसी के समंदर पिछले वर्ष से ही पर्यास किया जा रहा है जोबी भावन ही या फिर किराय में चलनेवाड़ी केंदर उसको नज़िकर प्रात्मिक सरकारी विद्याले में सीफ्ट कर दिया जहा है लेकिन इस पर अमर नहीं हो पार रहा है इसी बीच जहां भी आगनवाड़ी केंदर पुराने भावन में चलना है, किसी तरह उनको चलाया जा रहा है, वहाँ पर बच्चो की जान का खत्रा है, साप बिच्चु वगरा का खत्रा है क्योंकि वो भावन काफी जड़र है और आसमास काफी जाड़िया भी है, इसी के सम् बिच्चु को लेकर डर के साय में चलता है महुआवा आगनवाड़ी केंदर, केंदर तो चल रहा है, आगनवाड़ी केंदर पर बच्चे भी आ रहे हैं, लेकिन उनको जान का डर है, कि कुछ घटना उनके साथ कभी भी हो सकती है, कि वह केंदर के इस्तिती इस प्रकार के ह पर साप बिच्छू कभी भी निकल सकते हैं बहुन काफी जरजर है इसी के सम्मद में खबर है लिखा गया है सुविधा विहीन आमस की खबर है ये गाया जीले में पढ़ता है लिखा गया है जहाँ साप बिच्छू का बसेरा है हम अपने कलेजी के टुकडे को किस तरह भेशते हैं या हम ही जानते हैं यह कहना है महुआवा गाओ के अंगनवाडी केंदर में आने वाले बच्चों की आई भावकों का आमस प्रकंड के महुआवा गाउं में संचलेत अगर्वड़ी केंदर के भाउन की हालत इतिनी जरजर हो चुकी है कि यहां कभी भी बड़ा हादसा हो सकता है लेकिन प्रसासन को इतिसकी तनी के भी चिंता नहीं है यहां सिर्फ एक सेवी का ही पदास्ता है केंदर पर जैसे तैसे बच्चों को लाती है अगर्वड़ी केंदर के इस्तिती इसकादर खराब हो चुकी है कि सिर्फ कागजो परी संचले हो तो नजला रहा है बेहत जड़जर होने से दुर्गाटना के संभावना है अगर्वड़ी केंदर का भौन बेहत जड़जर होने करण बच्चे कभी भी हादेसे का सिकार हो सकते हैं इस वर भी भागी है और अधिकारियों की ड़जर नहीं है करीब 1996 में भवन बना हुआ था यानि इस हिसाब से देखा जाय तो 28 साल पूरे हो चुके हैं सेविका आसा कुमारी का नुसार खिरकी का बार के तूटे वर्सों हो गया है लेकिन आज तक इसे किसी ने भी ठीक नहीं कराया फर्स पूरे तरह तूट चुका है छत दीवारों में दर जने दरारे खुली हुए साब बिच्चुए को होने की डर से सेविका और बच्चे सह हमें रहते हैं लिखा गया वीभा को कई पर पत्र लिखा गया लेकिन फिर भी सुनवाई नहीं हुई है वहाँ के सीडी प्यों मंजुक मारी काती है वीभा के पास बहुर मनने कोई फंड नहीं है वर्यादिकारी से बारे कई लिखा जा चुका लेकिन मुझे अब तक कोई जबाब नहीं मिला है देख पाने क्या स्टीति है कई कर जगों पर उम्मीद करूंगा वीभाग इस पर ध्यान दे और इसको निर्माण कर इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद